नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel objective Center पर। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे लैपिंग, होनिंग और ब्रोचिंग पर क्वेश्चन देखेंगे, वन लाइनर। तो यहाँ पे जितने लोग लाइव देख रहे हैं वो लोग वीडियो को शेयर कर दें और जो लोग नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को आप लोग शेयर कर दें, पाँच दस सेकंड का आपको समय दिया जा रहा है, आप लोग वीडियो को शेयर कर दें क्योंकि जितने लोग लाइव देखेंगे उतने लोग मज़ा आएगा देखने में। आप लोग डेली सात बजे लाइव आ जाया करें, डेली क्लास चलेगी। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। क्या रहा है यहाँ पे कि किसी सतह को बहुत ही परिशुद्ध यानी कि एक्यूरेट एवं सही माप लेने तथा चमकाने के लिए जो क्रिया की जाती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, लैपिंग बोलते हैं। तो आपको पता हो गया होगा कि किसी सतह को बहुत ही एक्यूरेट और सही माप और चमकाने के लिए जो प्रोसेस यूज की जाती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, लैपिंग। लैपिंग क्रिया हाथ व मशीनों से दोनों किया जा सकता है। आपको पता होगा कि हम लैपिंग अगर करना है तो हाथ से भी कर सकते हैं, मशीन से भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा कि लैपिंग का प्रयोग हम लोग उच्च कोट की सरफेस फिनिशिंग लाने के लिए करते हैं। अगर आपको सरफेस को चिकना बनाना है एकदम स्मूथ तो आप लैपिंग उस पर ज़रूर करेंगे। नेक्स्ट है कि लैपिंग करते समय लैप की धातु उस धातु से मुलायम होनी चाहिए जिस पर लैपिंग क्रिया करनी है। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया कि लैपिंग करते समय लैप की धातु जो होती है उस धातु से मुलायम होनी चाहिए जिस पर लैपिंग क्रिया की जाती है। नेक्स्ट है लैपिंग के लिए लैपिंग कंपाउंड प्रयोग में लाए जाते हैं। जाहिर सी बात है अगर आपको लैपिंग करना है तो लैपिंग कंपाउंड यूज किया जाएगा। लैपिंग के लिए हम लोग प्रायः अलाउंस रखा जाता है, लैपिंग के लिए आपको अलाउंस भी रखना पड़ता है। और एक माइक्रोन का जो मान होता है यह आपका zero point zero zero one M M होता है, या एक माइक्रोन बराबर होता है दस घात माइनस छः मीटर होता है, दस का पावर माइनस सिक्स मीटर। कहीं कहीं वो भी ऑप्शन मिल जाएगा या हो जाएगा यहाँ पे दस का power minus three M M भी इसे लिख सकते हैं। और यहाँ पे देखिए नेक्स्ट कह रहा है कि कार्य के अनुसार लैप्स कितने प्रकार के हो सकते हैं। तो देखिए कि कार्य के अनुसार लैप्स हमारे कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि हमारा रिंग लैप हो गया, फ्लैट लैप हो गया, सिलेंड्रिकल लैप हो गया, स्प्रिंग लोडेड लैप। ये चार प्रकार के हो गए कार्य के अनुसार। कौन कौन? Ring lap, flat lap, cylindrical lap, spring lap, spring loaded lap.
नेक्स्ट कह रहा है हमारा कि लैपिंग किसी धातु की सतह पर बार बार घिसने की क्रिया है। तो अगर आपको सतह को चमकाना है तो हम लोग क्या करते हैं, उस पर बार बार पॉलिश करते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे कहलाता है कि लैपिंग किसी धातु की सतह पर बार बार घिसने की प्रक्रिया ही आपकी लैपिंग कहलाती है। लैपिंग कंपाउंड सही ना होने से लैपिंग में दोष है। अगर आप भाई सही मटेरियल यूज नहीं कर रहे हैं उसको जिससे घिसा जाता है या बार बार जिससे घिसा जाएगा, अगर वो सही नहीं है तो जाहिर सी बात है उसमें कुछ ना कुछ फॉल्ट यानी कि दोष जरूर आएगा। तो वही यहाँ पे लिखा है कि लैपिंग कंपाउंड अगर सही नहीं है तो लैपिंग में दोष उत्पन्न होगा। नेक्स्ट कह रहा है कि सामान्यतः जो लैपिंग अलाउंस दिया जाता है वह हमारा 0.005 से 0.01 mm तक रखा जाता है। तो यहाँ पे आपको ये समझ में आ गया होगा। और देखिए यहाँ पे लिखा है कि जो फाइन ग्रिट लैप्स होते हैं इनके लिए जो अलाउंस रखा जाता है ये 0.001 से लेकर 0.02 mm तक रखा जाता है। और होनिंग के लिए प्रयोग किया जाने वाला जो टूल होता है उसे हम लोग होन बोलते हैं। होनिंग के लिए जो यूज किया जाएगा टूल वो हमारा होन कहलाएगा। तो हमारा हो गया ना कि होनिंग के लिए जो टूल यूज किया जाएगा हमारा होन कहलाएगा। और होन कार्य के अनुसार क्या होता है, ये आयताकार भी होन हो सकता है, तिकोना भी हो सकता है, गोलाकार भी हो सकता है, अर्धगोलाकार हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। होन का होन कार्य के अनुसार अलग-अलग होता है। नेक्स्ट है कि होनिंग मशीन बेलनाकार सतह को अच्छी तरह से फिनिशिंग करती है। देखिए जो होनिंग मशीन रहती है ये सबसे अच्छा जो फिनिशिंग करता है यह बेलनाकार सतह का फिनिशिंग करता है। होनिंग पत्थर यानी कि होनिंग स्टोन जो होता है यह हमारा, जिसे हम लोग होन भी बोलते हैं, होनिंग पत्थर जो रहता है इसे हम लोग होन भी बोलते हैं। नेक्स्ट है कि honing process में केवल मशीन के द्वारा ही की जाए। लैपिंग हम लोग हाथ से भी कर सकते थे और मशीन से भी लैपिंग कर सकते थे, लेकिन होनिंग जो प्रोसेस है इसे हम लोग केवल किस पे कर सकते हैं, मशीन से कर सकते हैं। नेक्स्ट है स्टील के जाप पर होनिंग करने के लिए एल्युमिनियम ऑक्साइड वाले होनिंग स्टोन का प्रयोग किया जाता है। अगर स्टील के जाप पर होनिंग करना है तो इसके लिए हम लोग एल्युमिनियम ऑक्साइड वाले होनिंग स्टोन का प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट है होनिंग प्रक्रिया में होनिंग स्टोन का प्रयोग किया जाता है। जाहिर से होनिंग प्रोसेस में होनिंग स्टोन यूज किया जाएगा। नेक्स्ट है कि खराद या ड्रिल द्वारा बने सुराखों की भीतरी सतह में उच्च कोट की सरफेस फिनिश करके परिशुद्ध माप पाने की विधि को हम लोग क्या बोलते हैं, होनिंग बोलते हैं। चलते हैं अच्छा, कुल कुछ लोग यहाँ कल कमेंट बॉक्स में बता रहे थे कि सर आपका आवाज़ बहुत स्लो आ रहा है, आवाज़ को तेज़ करिए। तो भाई देखिए, आप लोग हेडफोन लगा लीजिए या ईयरफोन लगा लीजिए, तब आप सुनिए, आपको आवाज़ सही सुनाई देगी। क्योंकि भाई मेरे पास पढ़ाने के लिए कोई इक्विपमेंट नहीं है, मेरे पास एक मोबाइल है और एक ईयरफोन है, इसी से मैं पढ़ाता हूँ। आपको अगर पसंद आ रहा है, अगर आपको पढ़ना है तो आप भाई हेडफोन लगा लीजिए, ईयरफोन लगा लीजिए, नहीं तो भाई आप कहीं और पे देख लीजिए। क्योंकि भाई मेरे पास बस इतना ही इक्विपमेंट है पढ़ाने के लिए, बस मैं इतना ही तेज़ बोल सकता हूँ। क्योंकि भाई आप, मैं आप लोगों से यही कहता हूँ कि आप लोग वीडियो को शेयर करें, लेकिन आप लोग वीडियो को शेयर करते नहीं हैं। तो यही दिक्कत है कि भाई हमें आपको लगता हो कि बहुत पैसा मिलता है, भाई पैसा एक रुपये भी हमें आज तक नहीं मिला है यूट्यूब से, सिर्फ ऐड आते हैं, पैसे नहीं मिले हैं। अगर आएगा जिस दिन, उस दिन हम माइक ही लेंगे, ताकि कोई ये ना कहे सर आपकी आवाज़ बहुत स्लो आती है। तो आप लोग को अगर लग रहा हो कि आवाज़ स्लो है तो आप लोग हेडफोन लगा लीजिए। चलिए हम लोग आगे पढ़ते हैं। होनिंग करते समय कटिंग स्पीड कम रखा जाता है। आपको भी पता है कि जो होनिंग करते समय कटिंग स्पीड कम रखा जाता है। लैपिंग की अपेक्षा होनिंग की जो गति होती है कुछ अधिक होती है। लैपिंग की अपेक्षा होनिंग की जो गति होती है अधिक होती है, यानी कि होनिंग की गति अधिक होती है, लैपिंग की जो गति रहती है वह कम होती है। नेक्स्ट है, होनिंग स्टोन प्राय एल्युमिनियम ऑक्साइड, सिलिकॉन कार्बाइड तथा डायमंड एब्रेसिव को बांड के साथ मिलाकर बनाया जाता है। होनिंग के लिए हम लोग प्रायः क्या करते हैं, zero point zero one zero से zero point one five M M तक अलाउंस रखते हैं। नेक्स्ट है कि होनिंग करते समय लुब्रिकेंट जैसे मिट्टी का तेल, डीजल का प्रयोग करना अति आवश्यक होता है। अगर होनिंग करते समय अगर लुब्रिकेंट अगर यूज कर रहे हैं तो उसमें हम लोग लुब्रिकेंट के रूप में क्या यूज करेंगे, मिट्टी का तेल भी यूज कर सकते हैं, डीजल का भी प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि जाप की सतह पर चिकना यानी कि स्मूथनेस लाने के लिए रफनेस के संबंध को हम लोग सरफेस फिनिशिंग कहते हैं। जाप की सतह पर चिकना और खुरदरापन के संबंध को हम लोग क्या कहते हैं, सरफेस फिनिश कहते हैं, यानी कि सतह परिष्करण उसे हम लोग बोलते हैं। सतह परिष्करण मापने की कई विधियां होती हैं, जैसे कि यहाँ पे आपके सामने दो दिया है। तो सतह सरफेस फिनिश मापने की जो विधि है, एक है आपका प्रोफाइलोमीटर द्वारा, दूसरा है आपका कंपेरिजन करके यहाँ, और तीसरा है आपका दृष्टि द्वारा या छूकर, यानी कि फीलिंग एंड विजुअल अपीयरेंस। तो आपको पहला हो गया कि बाय प्रोफाइलोमीटर, दूसरा है आपका बाय कंपैरिजन, तीसरा है आपका feeling and visual appearance. Feeling मतलब आपका हो गया टच से, आप किसी चीज़ को छूकर भी आप उसे बता सकते हैं कि सतह खुरदुरा है या स्मूथ है।
नेक्स्ट है कि सतह परिष्करण को माइक्रोन या माइक्रो इंच में मापा जाता है। किसमें मापते हैं हम लोग? माइक्रो, माइक्रोन या माइक्रो इंच में मापते हैं। नेक्स्ट है कि जाप सतह पर किसी भी प्रकार का कोई खुरदरापन या रुकावट ना हो और हाथ फेरने पर यह फिसलता चला जाए तो उसे हम लोग स्मूथनेस कहते हैं। नेक्स्ट है कि जिस दिशा में जाप की सतह को फिनिश किया जाता है उसे हम लोग ले बोलते हैं। जिस दिशा में हम लोग जाप पर सतह को फिनिश करते हैं उस हम लोग क्या बोलते हैं? ले बोलते हैं। तो ये हमारा हो गया। नेक्स्ट है कि लेआउट की विपरीत दिशा में जाप सतह पर धब्बा या स्क्रैच को हम लोग क्या बोलते हैं? फ्लास बोलते हैं। तो लेआउट की विपरीत दिशा में जो होता है जाप सतह पर धब्बा या स्क्रैच जो होता है, देखिए जो लेआउट का जो विपरीत दिशा में होता है, धब्बा हो या स्क्रैच हो, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? फ्लास बोलते हैं। नेक्स्ट है कटाई टूल यानी कि कटिंग टूल द्वारा जाप सतह पर बनी अधिक चौड़ी अनियमितताओं को हम लोग क्या बोलते हैं? वेवीनेस बोलते हैं, वेवीनेस बोलते हैं उसे। नेक्स्ट है कि कटिंग टूल द्वारा कटे जाप पर एक ही दिशा में स्क्रैच बनी बन जाती हैं जिसमें कुछ ऊंची व कुछ नीची होती हैं, जिन्हें हिल्स और वैली कहते हैं। नेक्स्ट है लैपिंग एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा समतल और बेलनाकार सतहों पर अति परिशुद्धता से फिनिश करने के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है कि लैपिंग प्लेट बहुत अधिक हार्ड नहीं बनाया जाता है क्योंकि यह कारखंड की सतह को क्षतिग्रस्त और प्रदूषित कर सकती है। तो इसलिए आपको पता होगा कि जो लैपिंग प्लेट रहता है इसे हम लोग बहुत हार्ड नहीं बना सकते हैं। क्यों नहीं बना सकते हैं? क्योंकि यह क्या कर सकता है कि कारखंड का जो सरफेस रहता है, वर्क पीस का सरफेस, उसे क्या कर सकता है? क्षतिग्रस्त कर सकता है, यानी कि नष्ट कर सकता है और प्रदूषित भी कर सकता है। अब देखिए यहाँ पे है कि लैपिंग प्रक्रिया को अगर प्रभावित करने वाले कारक क्या हैं, तो देखिए लैपिंग प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले कारक हैं आपका एब्रेसिव कणों का साइज और प्रकार, किस प्रकार से आप यूज कर रहे हैं, कणों जो एब्रेसिव कण हैं उनका साइज क्या है, वह किस प्रकार का है, इस पर इससे क्या होता है कि आपको लैपिंग प्रक्रिया पर भी प्रभाव डालता है। नेक्स्ट है कि प्रयोग की जाने वाली लैपिंग प्लेट के प्रकार भी, आप किस प्रकार का लैपिंग प्लेट यूज कर सकते हैं या कर रहे हैं, उससे भी आपका लैपिंग प्रोसेस में इफेक्ट पड़ता है। नेक्स्ट है कि प्रयोग किए जाने वाले लैपिंग फ्लूइड का प्रकार, आप कौन सा फ्लूइड यूज करेंगे लैपिंग के लिए, इसका भी महत्व रखता है लैपिंग प्रोसेस में। लैपिंग कितने स्पीड पर कर रहे हैं ये भी महत्व रखता है। लैपिंग के दौरान लगाए जाने वाला कितना प्रेशर, प्रेशर आप डिफरेंस कर, डिफरेंट कर देंगे तो आपकी लैपिंग प्रोसेस में डिफरेंट आने लगेगी।
नेक्स्ट है कि लैपिंग प्रक्रिया में प्रयोग किए जाने वाले जलयुक्त तेल माध्यम को हम लोग लैपिंग फ्लूइड कहते हैं। तो लैपिंग प्रक्रिया में प्रयोग किए जाने वाले जलयुक्त तेल माध्यम को हम लोग क्या बोलते हैं, लैपिंग फ्लूइड बोलते हैं। अच्छा, कल कुछ लोग ये कह रहे थे कि सर क्या ये क्लास डेली चलता है इसी टाइम पे सात बजे? तो भाई देखो, मैं पढ़ाना चाहता हूँ कि डेली आप लोग सात बजे लाइव आ जाया करें, सुबह में हम पढ़ाना चाहते हैं। लेकिन क्या है कि मैं जब वीडियो आप लोगों को पढ़ाता हूँ लाइव बहुत कम लोग आते हैं, और ऊपर अगर आपको टाइम चेंज कराना हो सुबह में तो आप भी आप बता दीजिए सर हमारा टाइम चेंज कर दें, वीडियो ख़त्म हो जाएगा कमेंट बॉक्स में बता दें किस टाइम पे आप लोग पढ़ना चाहते हैं, अगर ये आपके लिए सूटेबल नहीं है तो। और क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाइव आएँ, इसके लिए क्या है कि आप लोग वीडियो को शेयर करें। मैं वीडियो कंटिन्यू क्यों नहीं डालता हूँ आपको पता है, क्योंकि मैं जब वीडियो बनाता हूँ सोचता हूँ भाई व्यूज मिले, मेहनत करता हूँ भाई तो व्यूज पाने के लिए व्यूज मिले। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करो काम चलेगा, वीडियो को लाइक ना करो तो भी काम चलेगा, लेकिन यार कम से कम व्यूज़ तो दो यार। आप लोग वीडियो को शेयर नहीं करते हो। तो यहाँ पे देख लीजिए कम से कम छः हज़ार लोग हैं और दिन भर में हमारा डेढ़ सौ दो सौ व्यूज नहीं आ पाता है, तो हमारा हिम्मत खुद नहीं करता है बनाने के लिए, इसलिए मैं कंटिन्यू वीडियो नहीं बनाता हूँ। अगर आप लोग वीडियो को शेयर करें, डेढ़ सौ दो सौ अगर पर डे हमारा व्यूज आ जाए तो हम आपके लिए कंटिन्यू पर डे जो कहेंगे वो टॉपिक मैं आपके लिए ला लेकर आऊँगा पढ़ाने के लिए। लेकिन आप लोग वीडियो को शेयर करते हैं। आप मेरे कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करते हैं तो देखिए मैं सबका रिप्लाई यही कहता हूँ, भाई वीडियो को शेयर करें। वीडियो को आप लोग शेयर करेंगे तभी आपका भी भला होगा, मेरा भी भला होगा, क्योंकि आप जो पढ़ना चाहते हैं आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे तो मैं वही पढ़ाऊँगा। लेकिन आप लोग वीडियो को शेयर करते नहीं हैं, आपको लगता है कि वीडियो क्या होगा शेयर करके, अपना काम बनता है निकल लेते हैं, फिर चलिए क्या दिक्कत है, नहीं शेयर करेंगे तो हम भी ऐसे पढ़ाएंगे, एक दिन पढ़ाएंगे एक दिन नहीं पढ़ाएंगे। चलिए शुरू करते हैं आगे। लैपिंग प्रक्रिया में प्रयोग की जाने वाली जलयुक्त तेल माध्यम को लैपिंग फ्लूइड कहते हैं। तो लैपिंग प्रक्रिया में जो प्रयोग किया जाने वाले जो जलयुक्त तेल माध्यम रहता है उसे हम लोग लैपिंग फ्लूइड बोलते हैं। लैपिंग प्रोसेस में जो फ्लूइड यूज किया जाएगा वो लैपिंग फ्लूइड रहेगा। लैपिंग फ्लूइड एब्रेसिव कणों को पूरी लैपिंग प्लेट पर समान रूप से बिखेरने और लैपिंग जोन से कचरे को हटाने में सहायक होता है। नेक्स्ट है कि जब दो सतह का मिलान उनकी फ्लैटनेस से अधिक महत्वपूर्ण हो तो दो सतहों को एक साथ लैप किया जा सकता है, जिसे हम लोग टू पीस लैपिंग कहते हैं। तो आपको ये पता हो गया ना कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब दो सतहों का मिलान उनकी फ्लैटनेस से अधिक महत्वपूर्ण हो तो दो सतहों को एक साथ लैप किया जाता है, जिसे हम लोग टू पीस लैपिंग कहते हैं।
नेक्स्ट है, दो सतहों में एक समान आकार प्राप्त करने के लिए टू पीस लैपिंग का प्रयोग किया जाता है। तो आपको पता है कि टू पीस लैपिंग का प्रयोग हम लोग कहाँ करेंगे, तो टू पीस लैपिंग का प्रयोग हम लोग वहाँ करेंगे जहाँ पर दो सतहों में एक समान आकार प्राप्त करना हो, वहाँ पे हम लोग टू पीस लैपिंग का प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट है, लैपिंग में एल्युमिनियम ऑक्साइड, सिलिकॉन कार्बाइड व डायमंड आदि का प्रयोग हम लोग अब्रेसिव के रूप में करते हैं। तो अब्रेसिव कभी कभी ये पूछ लगता है कि एल्युमिनियम सॉरी अब्रेसिव के रूप में हम लोग किसका प्रयोग करते हैं लैपिंग प्रोसेस में, लैपिंग प्रोसेस में अब्रेसिव के रूप में किसका यूज करते हैं। तो आपके सामने वहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा aluminium oxide, silicon carbide, diamond, इनमें सभी। तो आप किसको टिक करके आएंगे, इनमें सभी हो जाएगा वहाँ पे करेक्ट आंसर। या कभी अलग अलग मटेरियल दे देगा, अलग अलग पदार्थ दे देगा, उसमें इन तीनों में से कोई एक उठा के दे देगा। तो आपको याद रहना चाहिए कि एल्युमिनियम ऑक्साइड, सिलिकॉन कार्बाइड व डायमंड ये सब आपके अब्रेसिव की तरह यूज होते हैं लैपिंग में। नेक्स्ट है कि फ्लैटनेस को कोऑर्डिनेट मेजरिंग मशीन द्वारा चेक किया जाता है। अगर आपको फ्लैटनेस चेक करना है तो कोऑर्डिनेट मेजरिंग मशीन हम लोग यूज करते हैं। नेक्स्ट है, लैपिंग मशीन में घूमने वाले टेबल को हम लोग क्या बोलते हैं, लैपिंग प्लेट बोलते हैं। लैपिंग मशीन में जो टेबल घूमता है उसे हम लोग लैपिंग प्लेट बोलते हैं। नेक्स्ट है कि लैपिंग प्लेट आपका 300 mm से लेकर 1200 mm तक व्यास वाली होती हैं। नेक्स्ट है कि लैपिंग स्पीड बनाए जाने वाले कार्यखंड पर निर्भर करता है। जो लैपिंग स्पीड रहता है वह क्या करता है कि जाप किस प्रकार का है उस पर निर्भर करता है लैपिंग की स्पीड। नेक्स्ट है कि पॉलिशिंग के दौरान लैपिंग स्पीड जो रहता है 150 आरपीएम तक प्रयोग किया जाता है। तो पॉलिशिंग में जो स्पीड रखा जाता है वह हमारा 1500 रोटेशन पर मिनट रहता है। नेक्स्ट है कि अपघर्षण कण को लैप सतह पर प्रेस करके चिपकाने की क्रिया को अब्रेसिव चार्ज या चार्जिंग ऑफ अब्रेसिव कहते हैं। तो अपघर्षण कणों को लैप सतह पर प्रेस करके चिपकाने की क्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, चार्जिंग ऑफ अब्रेसिव्स। नेक्स्ट है, लैपिंग प्रक्रिया के दौरान दी जाने वाली छूट को हम लोग क्या बोलते हैं, लैपिंग अलाउंस कहते हैं। तो लैपिंग प्रक्रिया के दौरान जो छूट दी जाती है उसे हम लोग लैपिंग अलाउंस कहते हैं। नेक्स्ट है कि लैपिंग अलाउंस सतह के आकार और दशा पर निर्भर करता है। तो साइज और कंडीशन पर निर्भर करता है लैपिंग अलाउंस। नेक्स्ट है कि समतल सतह के लिए लैपिंग अलाउंस लगभग हम लोग एक बटा दस माइक्रोन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर रखते हैं। एक बटा दस माइक्रोन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर रखते हैं।
बेलनाकार सतह के लिए जो लैपिंग अलाउंस रखा जाता है यह हमारा दो बटा दस माइक्रोन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर रखा जाता है, यानी कि एक बटे पाँच कह सकते हैं इसे, या इसी को दो बटे दस कहा है इसने। तो समतल सतह के लिए जो हमारा लैपिंग अलाउंस रहेगा एक बटा दस माइक्रोन, और जो बेलनाकार सतह रहेगा तो ये हमारा क्या हो जाएगा, इसी का दो गुना हो जाता है, यानी कि दो बटा दस माइक्रोन सेंटीमीटर पर सेंटीमीटर स्क्वायर रखते हैं। नेक्स्ट है कि होनिंग शोल्डर में लगे हुए अब्रेसिव स्टिकों यानी कि अब्रेसिव स्टिक्स द्वारा बेलनाकार सतह को अति परिशुद्धता से फिनिश करने की प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, होनिंग बोलते हैं। तो होनिंग होल्डर में लगे हुए जो अब्रेसिव स्टिक रहते हैं उनके द्वारा बेलनाकार सतह को अति परिशुद्धता से फिनिश करने की प्रक्रिया होनिंग कहलाती है। नेक्स्ट है कि IC engine cylinder, hydraulic cylinder और अन्य सिलेंडर की जो इंटरनल सरफेस की फिनिशिंग के लिए हम लोग जो यूज करते हैं वह honing process यूज करते हैं। तो आईसी इंजन का सिलेंडर हो गया, हाइड्रोलिक सिलेंडर हो गया, या फिर कोई अन्य सिलेंडर हो, उसके इंटरनल सतहों में अगर फिनिशिंग करनी है तो उसमें हम लोग किसका यूज करेंगे, honing process का यूज करेंगे। नेक्स्ट है कि ब्रोच बहुत से दांतों वाला हाई स्पीड स्टील का हार्ड टेम्पर व ग्राइंड किया हुआ औजार है। तो ये हमारा हो गया कि ब्रोच बहुत से दांतों वाला हाई स्पीड स्टील का टेम्पर्ड, हार्ड टेम्पर व ग्राइंड यानी कि हार्ड टेम्पर एंड ग्राइंड किया हुआ औजार है। पुश ब्रोच क्या है, तो देखिए पुश ब्रोच में ब्रोच को दबाकर हम लोग जब में ढकेला जाता है। पुश ब्रोच में पुश ब्रोच में ब्रोच को दबाव देकर जब में ढकेला जाता है। पुल ब्रोच क्या है, तो पुल ब्रोच में लंबे होते हैं ये और इन्हें खींचकर जब से गुजारा जाता है। Fix broach, fix broach machine के पिल्लर पर फिक्स कर दिया जाता है। बाहरी ब्रोच यानी कि एक्सटर्नल ब्रोच का प्रयोग बाहरी सतह पर ऑपरेशन के लिए किया जाता है और जो इंटरनल ब्रोच पहले से किए सुराखों को विभिन्न आकार देने के लिए प्रयोग किया जाता है। और जो ठोस ब्रोच रहता है, इस ठोस ब्रोच प्रायः कम लंबे और छोटे आकार व साइज के लिए प्रयोग किए जाते हैं। और स्प्लाइन ब्रोच क्या है, तो देखिए स्प्लाइन ब्रोच का प्रयोग हम लोग स्प्लाइन आकार में ग्रुप काटने के लिए करते हैं। अगर आपको स्प्लाइन आकार में ग्रुप काटना है तो स्प्लाइन ब्रोच यूज करेंगे। चाबी घाट का प्रयोग, चाबी घाट ब्रोच का प्रयोग जाब में कीवे काटने के लिए प्रयोग करते हैं। और जो साइजिंग ब्रोच रहता है इसका प्रयोग हम लोग रफ ब्रोच द्वारा बने जाबों को सही साइज एवं उच्च फिनिशिंग के लिए करते हैं। ब्लाइंड होल में ब्रोचिंग नहीं की जा सकती, तो आपको पता होगा कि जो ब्लाइंड होल रहता है उसमें ब्लाइंड होल में ब्रोचिंग नहीं की जाती है।
नेक्स्ट है कि ब्रोच औजार को दोबारा तेज धार पुनः ग्राइंडिंग किया जा सकता है। नेक्स्ट है कि ब्रोच द्वारा अधिकतम धातु छः एम एम में काटी जा सकती है। ब्रोच धातु तो ब्रोच द्वारा हम लोग अधिकतम छः एम एम तक मोटाई काट सकते हैं या धातु को हटा सकते हैं। नेक्स्ट है कि ब्रोचिंग एक मशीनिंग संक्रिया है, यानी कि एक मशीनिंग प्रोसेस है जिसमें एक मल्टी टीथ टूल द्वारा इंटरनल व एक्सटर्नल सतहों को विभिन्न आकार में काट सकते हैं। ब्रोचिंग में क्या करते हैं, यह आपका एक मशीनिंग प्रक्रिया है जिसमें हम लोग मल्टीपल टीथ टूल यूज करते हैं। इसमें क्या होता है, इसके द्वारा इंटरनल या आउटर सरफेस को विभिन्न आकार में हम लोग काट सकते हैं। ब्रोचिंग में जॉब को फिक्स रखा जाता है। ब्रोचिंग में क्या रखते हैं हम लोग, जॉब को फिक्स रखते हैं। ब्रोचिंग करते समय कूलेंट का प्रयोग करना बहुत ज़रूरी होता है, आपको भी पता होगा, इसलिए ब्रोचिंग आप जब भी करें आप उसमें कूलेंट का प्रयोग करना चाहिए। प्रायः ब्रोच एक ही कट में पूरी हो जाती है। तो यहाँ पे क्या देखिए, ब्रोचिंग में क्या है, एक ही कट में ब्रोच पूरा हो जाता है। ब्रोचिंग के द्वारा जॉब परिशुद्ध बनते हैं। नेक्स्ट है कि ब्रोच जॉब को सेल्फ अलाइन कर लेता है, सेट करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है इसे। बड़े जॉबों की ब्रोचिंग नहीं कर सकते हैं, अगर आपको बड़े जॉबों की ब्रोचिंग करना है तो वह नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट है कि गति के आधार पर ब्रोच कितने प्रकार के हो सकते हैं। तो देखिए गति के आधार पर ब्रोच तीन प्रकार के होते हैं, push type, pull type, stationary और फिक्स टाइप। तीन प्रकार के, pull type, push type, stationary और फिक्स टाइप। अब नेक्स्ट है कि ब्रोच क्रिया के अनुसार दो प्रकार के होते हैं। ब्रोच जो रहता है यह क्रिया के अनुसार दो प्रकार के होता है, एक एक्सटर्नल ब्रोच, एक आपका इंटरनल ब्रोच। ब्रोच अगर संरचना के अनुसार कितने प्रकार के होते हैं ये हम लोग देख लें। देखिए इतने प्रकार के होते हैं, छह प्रकार के हैं कि ब्रोच संरचना के अनुसार ब्रोच हमारे छह प्रकार के होते हैं। जैसे कि आपका solid broach, simple cut broach, progressive cut broach, inserted teeth broach, built up broach, circular cut broach. ये हमारे छह प्रकार के हो गए। कौन कौन? ठोस ब्रोच, सामान्य cut broach, progressive cut broach, inserted teeth broach, built up broach, वृत्तीय कट ब्रोच। नेक्स्ट है कि कार्य के अनुसार निम्न ब्रोच होते हैं। कार्य के अनुसार जो ब्रोच होते हैं कितने हुए आपका? कीवे ब्रोच हो गया, स्प्लाइन ब्रोच हो गया, रफिंग ब्रोच हो गया, साइजिंग ब्रोच हो गया। ये चार प्रकार के हो गए। कार्य के अनुसार जो ब्रोच होते हैं, चाबी मार्ग broach, spline broach, roughing broach, sizing broach, ये चार प्रकार के हो गए। तो यहाँ पे हमारा लैपिंग, लैपिंग, होनिंग यहाँ पे ख़त्म हो गया है। तो आप लोग वीडियो अगर देख रहे हैं तो वीडियो को ईमानदारी के साथ शेयर कर दें।
और जो भी लोग नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें आप, और डेली आप लोग सात बजे लाइव आ जाया करें। अगर व्यूज अच्छा मिलेगा तो हम भाई और आगे वीडियो बनाएंगे। इसलिए है कि भाई आप लोग मेरा सपोर्ट करें, वीडियो को शेयर ज़रूर करें। भाई मेरा भी क्या है कि थोड़ी एनर्जी मिले कि हाँ भाई व्यूज मिलता है, हम मेहनत करते हैं तो व्यूज मिलता है, तब मेरा भी इच्छा करेगा बनाने को। अब भाई व्यूज ही नहीं मिलेगा तो हम वीडियो क्या बनाएंगे यार, इतना मेहनत कर रहे हैं, बताइए आधे आधे घंटे का क्लास है और आप लोग सौ डेढ़ सौ दो सौ व्यूज ना देखो छः हज़ार में, तो क्या है यार वीडियो बनाने का पूरा मेहनत बर्बाद कर देते हो आप लोग। इसलिए आप लोग वीडियो को शेयर करो यार। मिलते हैं कल सात बजे नए वीडियो के साथ। Thank you.